कितना अच्छा होना कि अगर हम अपने customer के personality Type को जानते हों। एज अ sales प्रोफेशन हमारे लिए कितना आसान हो जाएगा अपने customer को वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट पिच करना और डील को क्लोज करना। तो मैंने सोचा क्यों ना आज हम इसी पे बात कर लें। डिफरेंट customer personality Type पर आज हम बात करते हैं। तो उसमें सबसे पहले दोस्तों है एक ऐसा personality Type जिसको हम कहते हैं द सोशल बटरफ्लाई। जैसा कि आप सोशल बटरफ्लाई से कहीं ना कहीं कुछ अनुमान लगा चुके होंगे, ये वो लोग होते हैं, ये वो पर्सनालिटीज होती हैं customer की जो कि फ्रेंडली चैट प्रेफर करते हैं। ये बड़े सोशल होते हैं, ये हर पार्टी की जान होते हैं, हर गैदरिंग की जान होते हैं। तो ये अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करना चाहते हैं, अपने आइडियाज, अपने ओपिनियंस शेयर करना चाहते हैं, ये बात करना चाहते हैं, ये डिस्कस करना चाहते हैं। तो अगर आप इनके साथ फेस ऑफ हों तो बहुत ज़रूरी है कि आप तुरंत बिजनेस पर ना आए, इनके साथ इंटरैक्ट करें, इनके साथ ओपन अप करें with maybe maybe a question to share their how the weekend was, एक personal relatable story, and let them open up and let them chat with you and let them discuss with you. The social butterfly, they would love it and would love to deal with you. Second है दोस्तों द एनालिटिकल गुरु। जैसा कि आप समझ पा रहे होंगे कुछ ना कुछ the word the analytical गुरु से, इनका मिडिल नेम प्रिसिशन होता है। अब now what does it mean? इसका मतलब यह है कि इनको facts, data, information, all of this, इसी से ही ये डिसीजन लेते हैं। तो अगर आप इसके अराउंड अपना कॉन्वर्सेशन रखते हैं तो ये आपको पसंद करते हैं। तो इनके साथ बहुत ज़्यादा स्मॉल टॉक कॉन्वर्सेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये चाहते हैं कि आप सीधा मुझे ये बताएं कि ये जो प्रोडक्ट या सर्विस जो मैं आपसे ले रहा हूँ ये मैं क्यों लूँ, इसके बेसिस क्या है, इसका बेसिस क्या है, इसके पीछे रीज़न क्या है, prove me through data, through fact. तो अगर आप चाहते हैं तो अपने पिच को समवेयर, अपने डिस्कशन को with data and figures and facts साथ प्रेजेंट करें, ताकि उनके लिए बहुत आसान हो ये डिसीजन मेकिंग लेना, क्योंकि इनके लिए decision making through data and facts ही होता है। अगला है दोस्तों द इजी गोइंग कंपेनियन। अब इनका मानना यह है कि भैया life is too small to stress, तो लाइफ को मस्त तरीके से जियो, रिलैक्स रहो, चिंता मुक्त रहो और ज़्यादा टेंशन मत पालो। तो इनको बहुत ज़्यादा डेटा एनालिसिस, बहुत सारा बैंटर नहीं चाहिए, इनको friendly friendly chat and discussion आपके साथ चाहिए। थोड़े क्रैक्स करो, जोक, थोड़ी मस्ती भरी बातें करो, थोड़ा इनके बारे में जानने की कोशिश करो, कुछ अपने बारे में बताओ, तो दे वैल्यू relationships. या so so keep your talk around personal touch, you know, give them that personal touch to them और let them be comfortable in their space. Don't push around too much. So as a sales profession हमारी आदत होती है, हम बहुत ज़्यादा पुश करने लगते हैं, तो नहीं, be calm, be easy, they will automatically start approaching you and when they start interacting with you, तब आप शायद बहुत धीमे से अपना जो भी प्रोडक्ट है, सर्विस है, वो प्लेस कर सकते हैं and you will make it. अगला है दोस्तों द गोल ओरिएंटेड अचीवर। अब जैसा कि आप जान सकते हैं, नाम सुनते ही आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा, ये फोकस्ड होते हैं, they are very focused on outcomes, efficiency, effectiveness, result. So इनके लिए पॉइंट ये है कि आप मुझे ये बताएं कि प्रोडक्ट, इस प्रोडक्ट और सर्विस से मेरा क्या फ़ायदा होगा। सीधा मुद्दे पे आइए, मुझे बहुत ज़्यादा बातें नहीं करनी, बहुत ज़्यादा एनालिसिस नहीं करनी, क्विक डिसीजन लेना है। तो मेरे लिए आपका प्रोडक्ट या सर्विस किस तरीके से बेनिफिट पहुंचाएगा, आप सीधे सीधे मुझे ये बता दें। तो अगर आप अपना कॉन्वर्सेशन इसके अराउंड रखते हैं और सीधे मुद्दे पे आते हुए customer को ये बता ले जाते हैं कि उनका बेनिफिट क्या होगा, तो गोल ओरिएंटेड अचीवर आपका हुआ, वो आपके साथ रिलेशनशिप में आ जाएगा। अगला है दोस्तों द थॉटफुल ऑब्जर्वर। ये वो लोग होते हैं जो आपकी बातों पर रिफ्लेक्ट करना चाहते हैं। तो ये वैल्यू करते हैं रिफ्लेक्शन, ये वैल्यू करते हैं ओपिनियंस, ये वैल्यू करते हैं कि जो भी आप कह रहे हैं उस पर मुझे टाइम दीजिए, मैं प्रोसेस करूंगा, उसे समझूंगा, उसके बाद मैं जवाब दूंगा। तो इनके साथ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इनको ओपन एंडेड क्वेश्चंस पूछें, क्योंकि ये चाहते हैं हमारी ओपिनियंस की इज्जत हो। तो जब आप ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछेंगे तो ये अपने ओपिनियंस देंगे, अपनी बातें आपको बताएंगे, अपने सजेशंस देंगे, and then when you reply back to them they will again reflect back on them. तो they will take some time. तो उनको, उनको वो टाइम दीजिए, उनके साथ पुश अराउंड मत करिए बहुत ज़्यादा। तो अगर जब आप उसको, उनको वो टाइम देंगे तो वो थॉटफुली ऑब्जर्व करेंगे, आपको बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करते हैं, आपके बॉडी लैंग्वेज को ऑब्जर्व करते हैं। तो मेक श्योर आप अपने बॉडी लैंग्वेज को थरली पॉजिटिव रखें, उनके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, because they notice all of this, the thoughtful observer. अगला दोस्तों द डिटेल्ड ओरिएंटेड परफेक्शनिस्ट। तो जैसा कि आप नाम से समझ पा रहे होंगे, इनके लिए डिटेल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अटेंशन टू डिटेल्स होते हैं, हर चीज़ में प्रिसिशन, एक्यूरेसी, एक मेटिकुलस अप्रोच चाहते हैं। सो मेक श्योर जब आप इनके साथ डील कर रहे हो तो आप तैयार रहें। ये बहुत सारे क्वेश्चंस पूछेंगे, तो जब ये सवाल पूछेंगे तो आपको जो भी आंसर आप देंगे उसमें पूरी डिटेल्स के साथ दें, एक्सप्लेनेशंस जो देंगे वो डिटेल्स के साथ दें, शैलो ना रखें अपना कॉन्वर्सेशन, बिकॉज ये नोट करते हैं। तो अगर इनको डेप्थ नहीं दिखाई दी, इनको डिटेल्स दिखाई नहीं दिए, तो ये आपके साथ डील करना नहीं चाहेंगे। So the detailed oriented perfection. अगला है दोस्तों द रिलेशनशिप बिल्डर।
Again as the names goes, ये वैल्यू करते हैं long term relationship, transactional relationships नहीं। तो इनके साथ एक पर्सनल बॉन्डिंग बनाइए, एक पर्सनल रिलेशनशिप बेसिस पे आगे बढ़ने की कोशिश करिए, डिस्कशंस करिए, चैट करिए, समझने की कोशिश करिए कि इनके वैल्यू सिस्टम्स कहाँ लाई करते हैं। अपनी कंपनी के वैल्यू सिस्टम्स और उनके वैल्यू सिस्टम्स को कहीं ना कहीं मैच कराने की कोशिश करिए और उनको दिखाइए कि किस तरीके से हम आपके लिए बहुत वैल्यूएबल हो सकते हैं। तो अगर उनको लॉन्ग टर्म आपके साथ रिश्ता जोड़ने में फ़ायदा नज़र आ रहा होगा तभी ये आपके साथ जुड़ेंगे। So focus not on putting across yourself on that day, with that, on that very same day, and get your objectives or agendas passed across. कोशिश करें कि आप इनके साथ मजबूत पर लंबा रिश्ता बनाने की कोशिश करें। उस दिन सेम डे क्लोज करने की कोशिश ना करें, जो कि हमारे sales में हम सब लोगों की आदत होती है। customer मिला नहीं कि हम उसे से उसको हम क्लोज करने के लग गए, तो वो करने की कोशिश ना करें। अगला है दोस्तों द स्पॉन्टेनियस एक्सप्लोरर। अब जैसा कि आप समझ रहे होंगे, इनका भी मिडिल नेम स्पॉन्टेनिटी है। इनको चाहिए लाइवली इंटरेक्शन, इनको चाहिए सरप्राइजेस। सो अपने इंटरेक्शन को अनप्रेडिक्टेबल रखिए, सरप्राइजेस दीजिए इनको अपने इंटरेक्शन में, अपने पिच में, तो ये उनको पसंद है, इनको एक्साइटमेंट पसंद है। सो मेक श्योर अपना कॉन्वर्सेशन बहुत लाइवली रखें, एक्साइटिंग रखें, अपने प्रोडक्ट पिच को बहुत लाइवली और एक्साइटिंग रखें, फीचर्स एडवांटेजेस को बताने का तरीका ऐसा हो कि उसमें भी इनको बहुत थ्रिल महसूस हो, क्योंकि they love thrill, they love unpredictability, they love liveliness in everything they do in their life. So for all such, the spontaneous explorer, give them that excitement and they will be for you. They will be with you in your relationship with them. You will be able to do great. अगला है दोस्तों द विजनरी इनोवेटर। अब ये personality type क्या है? ये वो है ऑब्वियसली जैसे आप सोच सकते हैं, ये विजनरी होते हैं, ये लॉन्ग टर्म विजन्स पे विश्वास रखते हैं। तो इनको दिखाइए कि किस तरीके से आप क्रिएटिव हैं, तो अपनी क्रिएटिविटी, अपना इनोवेशन दिखाइए, अपना out of the box thinking दिखाइए, कैसे आप बाउंड्रीज को पुश करते हैं, तो इनको उसमें मजा आता है। कैसे आपकी प्रोडक्ट, आपकी सर्विस उनकी लाइफ, उनके फ्यूचर में उनकी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। Show how your product, your service, your company is going to help them achieve their future goals as well. तो अगर आप उनको बड़ा ड्रीम करवा पाएंगे अपने प्रोडक्ट सर्विस के साथ, अगर उनको बड़ा महसूस करवा पाएंगे अपने प्रोडक्ट सर्विस के साथ, तो वो आपके साथ होंगे, क्योंकि उनको वही पसंद है जो कुछ बड़ा है, जो फ्यूचरिस्टिक है, जो इनोवेटिव है, जो out of the box thinking वाला एक प्रोडक्ट या सर्विस है, वो उनको बहुत एक्साइट करता है। तो अगर आप कुछ ऐसा कर पाएंगे तो ये विजनरी इनोवेटर्स भी आपके साथ हो जाएंगे। सो आई होप दोस्तों आपको ये type of customer personality type समझने के बाद अब बहुत आसानी होगी कैसे अपने कस्टमर्स को, अपने डिफरेंट types of customers को पिच करें, क्योंकि कहते हैं ना कि सेम तरीके से आप हर customer को अटेंड नहीं कर सकते, और अगर ऐसी कोशिश आप करेंगे, ट्रस्ट you मी, शायद ज़्यादातर कस्टमर्स आपके क्लोज ही नहीं होंगे। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर करें, और कुछ और भी इसी से रिलेटेड कुछ जानना चाहते हैं, चाहते हैं स्पेसिफिक कोई पर्टिकुलर वीडियो, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। मेरा channel Ajit Panicker Official subscribe करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन जरूर दबाएं। अगली बार फिर से मिलता हूं एक और वीडियो में, तब तक के लिए all the very best and take care.